हे वाईटी वंश की हलचल, welcome back to the channel. क्या उत्तराखंड में फिर से लॉकडाउन लग चुका है? ऐसे बहुत सारे सवाल थे जो मेरे व्यूअर्स मुझसे लगातार कर रहे थे, तो मैंने पता लगाया, research करी, रिसोर्सेज से अपने पता लगाया, न्यूज से पता लगाया कि क्या असलियत है, क्या हकीकत है, क्या अब फिर से दिसंबर मंथ में एक बार उत्तराखंड जाने के लिए आपको कोविड का सर्टिफिकेट जमा करना होगा। सारी सच्चाई को जानने के लिए वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए। चलता हूं आपको लेकर करके लैपटॉप की स्क्रीन में और ए टू जेड सारी हकीकत बयां कर देता हूं, बता देता हूं। आइए शुरू करते हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव पैकेज को, lockdown in uttarakhand रियलिटी और फेक। चलिए दोस्तों,
दोस्तों हम आ चुके हैं हमें लैपटॉप की स्क्रीन में और मैं आपको बताने जा रहा हूं वो सारी सच्चाइयां जो हर जगह गलत इंफॉर्मेशन फैलाई जा रही हैं, उसका तोड़ है ये। इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं क्या उत्तराखंड में एंट्री करने के लिए कोविड टेस्ट आपको पहले से ही रिपोर्ट लेकर के जानी है कि वहां पर टेस्ट होगा। ऐसी सारी जानकारियां आपको मैं फाइव पॉइंट्स में बताने जा रहा हूं। पहले पॉइंट में इंफॉर्मेशन है कि पिछले लगभग एक से डेढ़ हफ्तों में हजार लोगों का देहरादून के बॉर्डर पर टेस्ट किया गया और पाया गया कि उसमें से उनतीस लोग कोविड पॉजिटिव थे और केवल पच्चीस उनमें से जो लोग थे वो दिल्ली एनसीआर से आ रहे थे। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन ये है, जैसा कि देखा जा रहा है कि कोविड के केसेस दिल्ली में लगातार बढ़ते जा रहे हैं, उसकी वजह से उत्तराखंड में भी जो दिल्ली से लोग आ रहे हैं उनके द्वारा कोविड के केसेस बढ़ने की संभावना लगातार बढ़ती जा रही है। इसके लिए तीन अलग-अलग लोकेशंस पे देहरादून के टेस्ट कंडक्ट किए जा रहे हैं। पहला टेस्ट है जॉली ग्रांट देहरादून एयरपोर्ट पे, दूसरा है देहरादून रेलवे स्टेशन पे और तीसरा है आशारोधी चेक पोस्ट देहरादून में। ये तीनों जगह भी टेस्ट किए जा रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, लेकिन कुछ ही दिनों में इन टेस्ट के लिए आपको पे भी करना पड़ सकता है। दोस्तों ये टेस्ट रैपिड एंटीजन टेस्ट होंगे जिनकी रिपोर्ट आपको थोड़ी ही देर में वहीं पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। अगर आप पॉजिटिव होंगे तो आपको वापस जाना होगा और अगर आप नेगेटिव होंगे तो आपको स्टेट के अंदर प्रवेश दे दिया जाएगा। तीसरी इंफॉर्मेशन ये है कि वहां पर आर के दीक्षित जो, जो डिस्ट्रिक्ट सर्विलांस ऑफिसर हैं देहरादून में, वो देख रहे हैं पिछले दो हफ्तों में दिल्ली से आने वाले लोग, चाहे वो शादियों की वजह से आ रहे हों या छोटे ट्रिप प्लान करके आ रहे हों अपनी फैमिली के साथ, उनकी वजह से देहरादून के अंदर इन टेस्टों की संख्या को लगातार बढ़ाया जा रहा है ताकि स्टेट में ये कोरोना की संभावनाएं कम से कम की जा सकें और इसके फैलाव को रोका जा सके।
फोर्थ इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग नैनीताल के बॉर्डर पर भी कोविड 19 टेस्टिंग की फैसिलिटी को स्टार्ट करने के बारे में वहां का डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन सोच रहा है और कुछ ही समय में ये फैसिलिटी नैनीताल के बॉर्डर पर भी स्टार्ट हो जाएगी, जिसमें आप कोविड 19 का टेस्ट रैपिड करवा पाएंगे बॉर्डर्स पे। फिफ्थ इंफॉर्मेशन में मैं आपको बता रहा हूं कि हरिद्वार के अलग-अलग प्लेसेस पर भी कोविड 19 की सैंपलिंग ली जा रही है ताकि देखा जा सके कि जो भी लोग अभी हरिद्वार में अवेलेबल हैं, चाहे वो किसी भी स्टेट से आए हैं, कहीं कोविड पॉजिटिव है कि नहीं। अगर वो कोविड पॉजिटिव हैं तो उनको अलग-अलग तरीकों से ठीक किया जा सके। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का ये वीडियो आपको बहुत ही इंफॉर्मेटिव लगा होगा और अगर आप उत्तराखंड जाने के बारे में सोच रहे हैं तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए ही आप उत्तराखंड में प्रवेश कर पाएंगे। मिलते हैं इस तरह के बहुत ही अगले इंफॉर्मेटिव वीडियो में। बने रहिए YTBHARAT चैनल पर और देखते रहिए मेरे पूरे ऑल ओवर इंडिया और अब्रॉड की बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रैवल वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, अच्छा ना लगे तो डिसलाइक करना, comment करके। धन्यवाद दोस्तों।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT चैनल को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री में।